नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल में और मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ कोरोना वायरस की लेटेस्ट अपडेट जो कि HIMACHAL PRADESH से रिलेटेड है। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये रिपोर्ट जो है HIMACHAL PRADESH department of health and family welfare के द्वारा निकाली गई है और ये रिपोर्ट कल आई थी इक्कीस फाइव टू थाउजेंड ट्वेंटी को एट नाइन पी एम। तो यहाँ पर जो टोटल केसेस हैं, कौन सी जगह पे माइग्रेटेड आपके पास टोटल कंफर्म केसेस हैं, एक्टिव केसेस हैं, एडमिटेड हैं, क्रूड हैं, डेथ्स एंड माइग्रेटेड आउट हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कौन-कौन से मरीज़, कितने मरीज़ कहाँ-कहाँ पे जो एडमिटेड हैं, कौन-कौन से हॉस्पिटल्स में। तो यहाँ पर आप अगर देखोगे तो बिलासपुर में जो है सेवन केसेस कंफर्म हुए थे, जिनमें जो है फाइव एक्टिव हैं और चंबा में जो है थर्टीन है। आपके पास यहाँ पे हॉस्पिटल भी शो किया गया है कि कौन सी हॉस्पिटल में कौन से या कितने मरीज़ वहाँ पे रखे गए हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं सारे के सारे मरीज़ किस किस हॉस्पिटल में रखे गए हैं। तो बिलासपुर में दो हॉस्पिटल्स हैं, चंबा में दो हैं, हमीरपुर में तीन हैं। और सबसे चौंकाने वाली बात यह है कि हमीरपुर जिसमें एक भी केस नहीं था, अब वो टॉप के ऊपर पहुंच चुका है एक्टिव केसेस में और टोटल केसेस में। यहाँ पर आप देखोगे कि 46 केसेस जो है वो हमीरपुर के अंदर कंफर्म हुए हैं और एक्टिव केसेस जो हैं वो 41 है। कांगड़ा अब दूसरे नंबर के ऊपर आ गया है क्योंकि उस पे, उसके पास केवल 28 ही एक्टिव केसेस हैं। तो काफ़ी चिंता की बात है क्योंकि टोटल एक्टिव केसेस जो हैं वो 90 हो चुके हैं और टोटल जो है कंफर्म जो है 152 आपके पास यहाँ पे हो चुके हैं। मगर डेथ जो है केवल आपके पास यहाँ पे तीन ही हुई है, तो ये कुछ ज़्यादा बड़े आंकड़े नहीं हैं, मगर ये आंकड़े बढ़ सकते हैं क्योंकि शुरुआत तो हर एक चीज़ की जीरो से ही होती है। तो अभी संभलने का टाइम है। तो जो भी लोग बाहर से आ रहे हैं उनसे भी निवेदन है कि वो भी जिस तरह गवर्नमेंट ने जो रूल बनाए हैं उनका पालन करें और सभी को अवेयर होने की ज़रूरत है। अगर आप देखेंगे तो कितने ज़्यादा एक्टिव केसेस अब हो चुके हैं। पूरे इंडिया में आपके पास वन लाख ट्वेल्व थाउजेंड के आसपास जो है टोटल केसेस आपके पास आ चुके हैं। तो काफ़ी चिंता की बात है। थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड से ऊपर डेथ्स हो चुकी है। सबसे ज़्यादा केसेस महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, यूपी इनमें आपके पास देखने को मिलेंगे। तो गाइज़ यही थी आज के वीडियो की नोटिफिकेशन। तो आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए और अगर आप हमारे चैनल के ऊपर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day.